हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back once again. So my dear student, हम लोग ongc का expected cut off release कर रहे हैं वन बाय वन करके सभी स्टेट का on the basis of your Google form response. तो अगर आप गोवा से बिलोंग करते हो और आपने ongc का एग्जाम दिया है तो आपकी बारी है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा आप लोग को इनवाइट कर रहे हैं कि आप लोग आइए गूगल फॉर्म को फिलअप करिए and on the basis of that we are going to prepare a expected cut off for you. ठीक है, विद इन टू और थ्री डेज के बाद मैं आप लोग को expected cut off release कर दूंगा। तो आप लोग को देखिए मैं बताता हूँ क्या क्या फिलअप करना। एंड बहुत सारे स्टूडेंट का मेरे कमेंट आता है व्हाट्सअप में, टेलीग्राम में, या कमेंट करते हैं आप लोग यूट्यूब के वीडियो में कि सर मेरा इतना नंबर आ रहा है, मैं इस कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ, मैं गोवा से हूँ, तो बताइए मैं डीवी के लिए क्वालिफाई करूँगा या नहीं करूँगा। तो बेटर यह है कि आप लोग गूगल फॉर्म में सारा डाटा को फिलअप करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मुझे गूगल फॉर्म का रिस्पॉन्स मिलेगा और उस डाटा के बेसिस पे विद इन टू और थ्री डे के बाद मैं आप लोग को expected cut off बता दूंगा। एंड ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक आपको शेयर करना है क्योंकि अगर कम डाटा मुझे मिलेगा जैसे तीस, चालीस, पचास, तो उस बेसिस पे expected cut off release करना काफ़ी डिफिकल्ट होगा। तो आप लोग हर एक बच्चा जो भी गोवा से बिलोंग करते हो अपने व्हाट्सअप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करो ताकि ज़्यादा बच्चा जो है इसमें पार्टिसिपेट करेगा एंड सभी अपना डाटा को फिलअप करेगा, किस स्टेट से बिलोंग करते हो यानी गोवा से, आपका शिफ्ट कौन सा है देख सकते हो यहाँ पे नेम फिलअप करना है यानी जो भी आपका नाम रहेगा, मोबाइल नंबर अगर मांगा जाएगा वो फिलअप कर दीजिएगा। देन अपना स्टेट यानी गोवा, अपना शिफ्ट फर्स्ट, सेकंड या थर्ड शिफ्ट जो भी आपका शिफ्ट है वो आप सिलेक्ट कर देना, बिकॉज अलग अलग शिफ्ट में अलग अलग डिफिकल्टी लेवल है, तो ऑन द बेसिस अब ये भी पता चलेगा कि कौन सा शिफ्ट इजी और टफ था ताकि नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा नंबर आपको मिलेगा। समझ आए तो वो भी आपको पता चल जाएगा। देन अपना कैटेगरी, आप जनरल से हो, ओबीसी से हो, एसटी, एससी जिससे भी बिलोंग करते हो वो फिलअप करना है। And finally score as per response की, यानी आंसर की के अकॉर्डिंग आपका कितना स्कोर आ रहा है वो भी फिलअप करना है। बात समझ आए कि नहीं? तो ये चीज़ आपको करना है गूगल फॉर्म में। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फिर कमेंट में फर्स्ट पिन, फर्स्ट जो कमेंट रहेगा उसको पिन कर दिया जाएगा, उस, उसमें लिंक क्लिक करना, आपको गूगल फॉर्म खुल जाएगा और गूगल फॉर्म के थ्रू आपको सारा डाटा को फिलअप यहाँ पे करना है। और मैं आपको बता देता हूँ रिजल्ट कब आपको आएगा। अगर आपको याद होगा कुछ दिन पहले फिर से एग्जाम डेट आया था ongc का, और एग्जाम था बीस अगस्त को, इक्कीस अगस्त को और सत्ताईस अगस्त को। ठीक है, तो बीस एंड इक्कीस का जो है एग्जाम हो चुका है और आंसर की भी आ चुका है, कल के डेट में आंसर की आ चुका है। सत्ताईस अगस्त, क्योंकि कल आपका सत्ताईस अगस्त होने वाला है, तो एक आपका एग्जाम बाकी है, यानी कि सत्ताईस अगस्त के बाद एक दिन के बाद ही आंसर की दे देती है ongc, तो अट्ठाईस या उनतीस तक आंसर किया जाएगा। तो आपको तीस को याद रखिएगा, उनतीस या तीस को जो है वो रिजल्ट वीडियो देखने को मिल जाएगा, यानी जो expected cut off कितना जाएगा on the basis of your Google form response, उस बेसिस में उनतीस या तीस अगस्त को बना दूंगा। तो तब तक वेट करिए एक दो दिन का, तब तक आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करिए ताकि ज़्यादा बच्चा का रिस्पॉन्स मुझे मिलेगा और जितना डाटा मिले मुझे मिलेगा उस बेसिस में मैं आप लोग के लिए expected cut off अच्छा बना पाऊँ। और ट्राई करिएगा रियल डालने का, यानी जितना भी आपका स्कोर आ रहा है रिस्पॉन्स की के अकॉर्डिंग वही डालिएगा, फेक मत डालिएगा। इसीलिए मैं बात कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा तक आप लोग शेयर करो, सबको फिलअप करने बोलो, क्योंकि अगर मान लो 200 बच्चा डालेगा उसमें से एक दो फेक भी रहेगा तो वो ऑटोमेटिक निगलेक्ट कर जाएगा परसेंटेज के बेसिस पे। समझ आ रहा है कि नहीं? पॉइंट वन पर, एक परसेंट भी आपका नहीं होगा। लेकिन अगर मान लो तीस पैंतीस हुआ तो रियल डाटा मुझे चाहिए। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि तीस पैंतीस पाँच सौ जब तक हज़ार तक बच्चा तक ना पहुँचे, उन लोग रिस्पॉन्स की नहीं आए, तब तक आप लोग को एक ओवरव्यू नहीं मिल पाएगा कितना एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है, राइट। तो फटाफट आप लोग फिलअप करो एंड डाटा मुझे दो ताकि मैं आप लोग के लिए अच्छा कटअप बना पाऊँ। तब तक के लिए आप गुड लक एंड मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में। God bless you all dear student, bye bye.